महत्वपूर्ण वीडियो की श्रृंखला में एक और महत्वपूर्ण वीडियो हम लेकर आए हैं। इसमें हम बात करेंगे सल्तनत काल। सल्तनत काल या ये कहें ग्यारह सौ बानवे से लेकर 1526 तक के कालखंड में जो प्रमुख किताबें या ये कहें कि जो प्रमुख रचनाएं हैं वो क्या थीं, किनके द्वारा रचित की गई थी या लिखी गई थी, उन पुस्तकों के बारे में हम इस पूरे वीडियो में बात करेंगे। ये जो ये जो बातें की जाएंगी वो काफ़ी डिटेल में की जाएंगी, तो प्लीज़ अगर आपको एक डिटेल नॉलेज रखनी है इन किताबों के बारे में तो आप ज़रूर इस वीडियो को देखें। तो हमारे सामने जो पहली पुस्तक है वह है तबकात ए नासिरी। तबकात ए नासिरी मिनहाजुद्दीन सिराज ने लिखी थी और यह एक ऐतिहासिक ग्रंथ है। कैसा? एक ऐतिहासिक ग्रंथ है। इनमें उत्तरी भारत, नॉर्थ इंडिया में मुस्लिम अधिकार का वर्णन है। इस ग्रंथ में दिल्ली सल्तनत का क्रमबद्ध विवरण, इल्तुतमिश के शासन काल की महत्वपूर्ण जानकारियों तथा शासन कार्यों में अमीरों व उलमाओं के हस्तक्षेप की जानकारी प्राप्त होती है। तो तबकात ए नासरी मिनहाजुद्दीन सिराज की पुस्तक है। ठीक है, कैसी पुस्तक है? ये ऐतिहासिक ग्रंथ है जिसमें मुस्लिम अधिकार का वर्णन मिलेगा, जो उत्तरी भारत के जो मुस्लिम अधिकार का वर्णन मिलेगा। और इस ग्रंथ में दिल्ली सल्तनत का क्रमबद्ध विवरण है और इसके साथ में इल्तुतमिश के शासनकाल की महत्वपूर्ण जानकारियों तथा शासन कार्य में अमीरों व उलमाओं के हस्तक्षेप की जानकारी प्राप्त होती है। नेक्स्ट, चचनामा। दूसरी पुस्तक है चचनामा। यह पुस्तक सात सौ ग्यारह बारह ईस्वी में सिंध पर अरब आक्रमण के समय वहां के मूल राजवंशों का इतिहास जानने का सबसे प्रमाणिक स्रोत है। ठीक है, यह पुस्तक अरबी भाषा में लिखी गई है। किस भाषा में? अरबी भाषा में लिखी गई है। इसके लेखक के विषय में कोई निश्चित जानकारी प्राप्त नहीं है। ऐसा अनुमान लगाया जाता है कि इसका लेखक मोहम्मद बिन कासिम के सैनिक खेमे में रहता था या आया था और वो लिखा चचनामा। इसके साथ में हमें यह याद रखना है कि उसने अपनी रचना का नाम चचनामा सिंध के राजवंश के संस्थापक चच के नाम पर रखा था। किसके नाम पे? चच के नाम पे रखा था चचनामा। नेक्स्ट, तारीख उल हिंद। देखिए, ग्यारहवीं शताब्दी में तारीख उल हिंद की रचना अल बरूनी ने की थी। अल बरूनी एक महान दार्शनिक था, मतलब फिलोसफर, गणितज्ञ, मैथमेटिशियन, ज्योतिषी का नॉलेज रखने वाला, खगोल शास्त्री तथा चिकित्सा शास्त्री भी था।
इसके व्यक्तित्व के बारे में UPSC जो है प्रश्न पूछ चुकी है, तो इसको जरूर ध्यान रखिएगा। वह एक दार्शनिक, गणितज्ञ, ज्योतिषी, खगोल शास्त्री, चिकित्सा शास्त्री था। 1017 ईस्वी में 1017 ईस्वी में जिस समय महमूद गजनवी ने ख्वारिज्म राज्य पर आक्रमण किया, वह वहां के शासक का राजनैतिक सलाहकार था, मतलब कि पॉलिटिकल एडवाइजर। ठीक है, वह यूनानी और भारतीय विद्याओं में पारंगत था, मतलब इसको यूनानी और भारतीय दोनों विद्याएं आती थीं अल बरूनी को। इस ग्रंथ से महमूद गजनवी के भारतीय आक्रमणों तथा तत्कालीन भारत की सामाजिक जीवन का सजीव चित्रण या वर्णन मिलता है। किसमें? तारीख उल हिंद में। किसने लिखा? अल बरूनी ने। ताजुल मआसीर यह हसन निजामी की पुस्तक है। हसन निजामी ने 1205 ईस्वी में कुतुबुद्दीन ऐबक के आदेश पर इस पुस्तक की रचना की। किसके आदेश पर? कुतुबुद्दीन ऐबक के आदेश पे। इस पुस्तक में तराइन के द्वितीय युद्ध तथा ग्यारह सौ बानवे से 1206 ईस्वी के बीच ऐबक के सैन्य अभियानों का विस्तृत वर्णन है तथा 1217 ईस्वी के इल्तुतमिश के शासनकाल का भी उल्लेख इसमें मिलता है। किसमें? ताजुल मआसीर में, जिसको हसन निजामी ने लिखा है। यह दिल्ली सल्तनत का पहला सरकारी संकलन है। यह एक ऐसा इतिहास ग्रंथ है जो भारत में मुस्लिम शासन से प्रारंभ होता है। ठीक है, इसमें दिल्ली सल्तनत के इतिहास को गजनी, मध्य एशिया और इस्लाम के इतिहास से एक अलग विषय के रूप में चित्रित किया गया है। इस बात को थोड़ा ध्यान से आप अपने जहन में रखिएगा। इसमें दिल्ली सल्तनत के इतिहास को गजनी, मध्य एशिया और इस्लाम के इतिहास से एक अलग विषय के रूप में चित्रित किया गया है। किरानुस सदाई यह पुस्तक यह पुस्तक अमीर खुसरो की इस पुस्तक में बुगरा खां, क्या बुगरा खां और कैकूबाद के ऐतिहासिक भेंट और दिल्ली शहर का मनोरंजक वर्णन है। ठीक है, अब हम नेक्स्ट पुस्तक की बात करें, खैजेनूल खजैनुल फतह, खजैनुल फतह या खजाइन उल फुतुह, ये दोनों नाम याद रखिएगा। ठीक है, जहां पे जैसा लिखा हुआ मिल जाए। इसका अन्य नाम तारीख ए अलाई भी है। क्या? तारीख ए अलाई। देखिए, इस पुस्तक की रचना भी किसने की है? अमीर खुसरो।
इसे गद्य रूप में इन्होंने लिखा है, जिसमें अलाउद्दीन की लड़ाइयों का इतिहास है। किसकी लड़ाइयों की? अलाउद्दीन खिलजी की लड़ाइयों का इतिहास है। नेक्स्ट, देवल रानी खिज्र खां। देवल रानी खिज्र खां। अमीर खुसरो की इस पुस्तक में अलाउद्दीन के शासनकाल के अंतिम समय की, ध्यान दीजिए, अलाउद्दीन के शासनकाल के अंतिम समय की ऐतिहासिक जानकारी मिलती है। नूर सिपिहर, ये अगली पुस्तक है नूर सिपिहर। अमीर खुसरो की इस पुस्तक में मुबारक शाह, तो किसने लिखा? अमीर खुसरो ने। तो अमीर खुसरो की इस पुस्तक में मुबारक शाह खिलजी और अलाउद्दीन के शासनकाल की प्रमुख घटनाओं को पद्यबद्ध इतिहास में वर्णित है। गद्य और पद्य मतलब पोएट्री फॉर्म में इसमें हिस्ट्री का जिक्र मिलेगा। किसमें? नूर सिपिहर में। तुगलक नामा, अगली पुस्तक है तुगलक नामा। अमीर खुसरो की इस पुस्तक में घियासुद्दीन तुगलक के घियासुद्दीन तुगलक के शासनकाल तथा बंगाल पर आक्रमण का वर्णन किया गया है। अच्छा, यहाँ पे अगर मैं एक प्रश्न पूछूं कि तुगलक वंश का संस्थापक कौन था, तो इस प्रश्न का उत्तर आप लोग कमेंट बॉक्स में जरूर दीजिएगा। आगे चलते हैं। तारीख ए फिरोज शाही, इस पुस्तक के बारे में जान लें। देखिए, यह पुस्तक जियाउद्दीन बर्नी ने लिखी थी। क्या? जियाउद्दीन बर्नी की तारीख फिरोज शाही एक महत्वपूर्ण ऐतिहासिक ग्रंथ है। कैसा ग्रंथ है? ऐतिहासिक ग्रंथ है। इस ग्रंथ की रचना तेरह सौ सत्तावन से उनसठ ईस्वी के बीच में की गई थी। इस ग्रंथ में गुलाम वंशीय शासक बलबन के, क्या बलबन के शासनकाल से लेकर फिरोज शाह तुगलक के प्रारंभिक छह वर्षों के शासनकाल का विस्तृत वर्णन किया गया है। ठीक है, तो गुलाम वंश के बलबन से लेके तुगलक वंश का फिरोज शाह तुगलक के प्रारंभिक छह वर्षों के शासनकाल का विस्तृत वर्णन आपको तारीख फिरोज शाही में मिलेगा। नेक्स्ट, तुजुके तैमूरी। तेरह सौ अंठानवे निन्यानवे ईस्वी में अमीर तैमूर ने दिल्ली पर आक्रमण किया। उसने अपने अभियान का वर्णन अपनी आत्मकथा, ध्यान दीजिए यह इसकी आत्मकथा है, ऑटोबायोग्राफी है। क्या? तुजुक ए तैमूरी, तुजुक ए तैमूरी या मलफुजात ए तैमूरी, ठीक है, तो यह इसकी आत्मकथा है, ठीक, ऑटोबायोग्राफी। किसने लिखा? तैमूर ने। ये नेक्स्ट, अब हम बात करेंगे तारीखे मुबारक शाही। तारीखे मुबारक शाही, देखिए यह सरहिंदी की तारीखे मुबारक शाही, इसका लेखक सरहिंदी। सरहिंदी की तारीखे मुबारक शाही सैयद वंश के इतिहास को जानने का एकमात्र स्रोत है।
इसे रचनाकार ने इस स्पष्ट उद्देश्य से लिखा था कि वह अपने आश्रयदाता सुल्तान मुबारक शाह, कौन? मुबारक शाह और उसके पूर्वजों की उपलब्धियों को संरक्षित कर सके। यह पुस्तक गोरी वंश के उदय तथा उत्तर भारत में तुर्कों की विजय से संबंधित है। क्या? गोरी वंश के उदय और उत्तर भारत में तुर्कों के विजय से संबंधित है। इस पुस्तक में दिल्ली, इस पुस्तक में दिल्ली के प्रारंभिक सुल्तानों का वर्णन मिलेगा, डिस्क्रिप्शन मिलेगा, वो भी संक्षेप में दिया गया है। विस्तृत व्याख्या सैयद शासकों की सैनिक एवं राजनीतिक उपलब्धियों से संबंधित है। तो ये डिटेल अकाउंट है सैयद डायनेस्टी के शासकों के बारे में। उसका वर्णन सैयद मोहम्मद, सैयद मोहम्मद के शासनकाल में अचानक समाप्त हो जाता है। फुतुहात उस सलातीन, फुतुहात उस सलातीन यह मलिक इसामी द्वारा रचित है। तो मलिक इसामी द्वारा रचित फुतुह उस सलातीन गुलाम वंश के गुलाम वंश खिलजी वंश के इतिहास की जानकारी का महत्वपूर्ण स्रोत है। इस ग्रंथ से घटनाओं का निश्चित तिथि क्रम ज्ञात होता है। इसमें ईसामी ने इसमें ईसामी ने अपने ग्रंथ में विभिन्न घटनाओं का उल्लेख निष्पक्ष भाव से किया है। इसके ग्रंथ से दक्षिण भारत के साथ साथ उत्तर भारत की तत्कालीन राजनीतिक, सामाजिक एवं धार्मिक स्थिति की जानकारी मिलती है। क्या? राजनीतिक, सामाजिक एवं धार्मिक स्थिति की जानकारी मिलती है। किसमें? फुतुहात उस सलातीन में। किसने लिखा? मलिक इसामी। अब हम बात करेंगे राजतरंगिणी के बारे में। ये बहुत ही महत्वपूर्ण पुस्तक है, ठीक है। कश्मीर के इतिहास पर सर्वाधिक प्रमाणिक ग्रंथ संस्कृत भाषा में लिखी गई कल्हण की राजतरंगिणी है। इसमें कश्मीर पर शासन करने वाले विभिन्न राजवंशों की सूचियां दी गई हैं। राजतरंगिणी में तिथियों से संबंधित सुनिश्चितता नहीं है, मतलब डेट तो क्लियर नहीं है। विशेष तौर पर प्रारंभिक भाग में तिथि संबंधी अनिश्चितता अधिक है, मतलब डेट जो है वो फिक्स आपको नहीं मिलेंगे, उसमें थोड़ा सा अनिश्चितता है। लेकिन बाद में उत्तरार्ध मतलब बाद की रचनाएं अधिक प्रमाणिक और ऐतिहासिक हैं।
ठीक है, तत्कालीन राजनीतिक गतिविधियों का विश्लेषण, भौगोलिक स्थितियों का ज्ञान, पारिवारिक इतिहास, मुद्रा के प्रचलन आदि पर अनेक महत्वपूर्ण जानकारियां राजतरंगिणी से प्राप्त होते हैं। किससे? राजतरंगिणी से। कैसी जानकारी? राजनीतिक गतिविधियों का विश्लेषण, भौगोलिक स्थितियों का ज्ञान, पारिवारिक इतिहास और मुद्रा के प्रचलन। यहाँ पे एक प्रश्न मैं आपसे पूछूंगा कि राजतरंगिणी तरंगिणी में कुल कितने तरंग हैं? इस प्रश्न का उत्तर जो है कमेंट बॉक्स में जरूर दीजिएगा। अब चलते हैं नेक्स्ट पुस्तक पे, तारीख ए रसीदी। क्या? तारीख ए रसीदी मुस्लिम इतिहासकार द्वारा लिखी गई कश्मीर के इतिहास पर सबसे महत्वपूर्ण पुस्तक तारीख ए रसीदी है। इसके लेखक हैं मिर्जा हैदर दुगलात। क्या? मिर्जा हैदर दुगलात। यह पुस्तक राजतरंगिणी, अभी जो हम लोगों ने जिस पुस्तक का जिक्र किया राजतरंगिणी, उस पुस्तक के ये पूरक ग्रंथ के रूप में उपयोगी है। इस प्रकार राजतरंगिणी के विवरणों पर आधारित एक और ग्रंथ है हैदर मलिक का तारीख ए कश्मीर। इसको भी याद रखिएगा, हैदर मलिक का तारीख ए कश्मीर। ठीक है, अब हम बात करेंगे मधुरा विजयम या मदुरई विजयम के बारे में। ठीक, इस पुस्तक के बारे में। यह पुस्तक संस्कृत भाषा में रचित काव्य मदुरई विजयम विजयनगर शासक बुक्का प्रथम, ध्यान दीजिए, बुक्का प्रथम का पुत्र कुमार कंपन की विजयों का उल्लेख करता है। किसके? बुक्का प्रथम के पुत्र कुमार कंपन के विजयों का उल्लेख करता है, जिन्हें उसने मदुरई के मुस्लिम शासक के विरुद्ध प्राप्त की थी। इसे कंपन की पत्नी, ध्यान दीजिएगा, कंपन की पत्नी गंगा देवी ने लिखा है। किसने लिखा है? गंगा देवी। यहाँ पे इसको आप देख भी सकते हैं, किसने लिखा? गंगा देवी ने। नेक्स्ट, रेहला। रेहला या मोरक्को, मतलब अफ्रीका महाद्वीप का जो देश है मोरक्को, वहां का यात्री है इब्न बतूता। तो मोरक्को का यात्री इब्न बतूता की यात्रा संबंधी यह पुस्तक दिल्ली सल्तनत के इतिहास की जानकारी का महत्वपूर्ण स्रोत है। इस ग्रंथ के द्वारा मोहम्मद बिन तुगलक, मोहम्मद बिन तुगलक के शासनकाल के विभिन्न घटना की प्रामाणिक जानकारी मिलती है। किससे? रेहला से। यह ग्रंथ राजनीतिक जीवन तक ही सीमित नहीं है, बल्कि इसमें भारत की भौगोलिक स्थिति हो गई, उपज हो गया, फसलें हो गई, पैदावार, फल, वृक्ष, पक्षी और नगरों की स्थिति एवं सामाजिक प्रथाओं के बारे में भी इसमें उल्लेख मिलता है। तो क्या राजनीतिक जीवन का तो उल्लेख इसमें है ही, साथ में भौगोलिक स्थिति, उपज, फसलें, पैदावार, फल, वृक्ष, पक्षी, नगरों की स्थिति एवं सामाजिक प्रथाओं के बारे में भी उल्लेख किया गया है। किसमें? रेहला। रेहला किसने लिखा? इब्न बतूता। यह कहाँ का था? मोरक्को का। आपको यह वीडियो कैसा लगा, जैसा भी लगा कमेंट बॉक्स में जरूर बताइएगा। जो भी त्रुटि होगी उसका जिक्र जरूर कीजिएगा। तब तक के लिए thank you, धन्यवाद।